Guys, welcome back to my YouTube channel and another video. आज के वीडियो में बताने वाली हूँ जो बिहार पैरामेडिकल का जो काउंसलिंग की प्रक्रिया होती है उसके बारे में कि आप लोग काउंसलिंग के टाइम जो कॉलेज चॉइस फिलिंग सेलेक्ट करते हैं तो आप लोग किस तरह करें। आज के वीडियो के माध्यम से यही बताने वाली हूँ। तो आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, जो जो न्यू स्टूडेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए स्टूडेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो स्टूडेंट, ये रहा बिहार पैरामेडिकल का प्रोस्पेक्टस जो स्क्रीन पे देख रहे हैं। यहाँ डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस। तो इसी के माध्यम से आप लोग को बताएंगे कि कॉलेज चॉइस फिलिंग किस तरह करें। स्टूडेंट, यहाँ पर समझ लीजिए आरक्षित सीटों का यहाँ पे दिया है कितना कैटेगरी वाइज सीट रिजर्व है। यहाँ एस सी का है सोलह परसेंट, यहाँ है एस टी का वन परसेंट, यहाँ है ई बी सी का है अठारह परसेंट, यहाँ बी सी का है बारह परसेंट, यहाँ आर सी सी का है तीन परसेंट, यानी कि रिजर्व कैटेगरी गर्ल्स। यहाँ पे है ई डब्ल्यू एस का दस परसेंट। शेष चालीस प्रतिशत सीटें हैं अनरिजर्व कैटेगरी की होगी। आगे चलते हैं, आप लोग को बता दें कॉलेज चॉइस फिलिंग किस तरह करना है। ये पॉलिटेक्निक वाला कॉलेज है। स्टूडेंट यहाँ पे देखिए, यहाँ पर पैरामेडिकल यानी माध्यमिक स्तरीय, यहाँ पे जो टेंथ लेवल का जो डाले थे पी एम वाला, वो उनके लिए यहाँ पे कॉलेज है। यहाँ तो यहाँ पे आप लोग को बता दें कि यहाँ पे सीट कितना है, आप लोग देख लीजिए। जो बिहार पैरामेडिकल का टेंथ लेवल का एग्ज़ाम दिए थे, यहाँ पे उन लोगों के लिए कोर्स दिया गया है ड्रेसर। एक ही यहाँ पे कोर्स अवेलेबल है यानी कि ड्रेसर के। तो यहाँ पे दिया गया है college P M C H Patna, N M C H Patna, D M C H Lakhisarai, ये सारा गया, भागलपुर, नालंदा, ये सब कॉलेज का लिस्ट यहाँ पे दिया गया है। और टोटल यहाँ पे सीट की बात करें तो छः सौ नब्बे है। तो जिन्होंने पी एम का जो फॉर्म अप्लाई किए थे टेंथ लेवल का, वो यहाँ पे अपना चॉइस कर सकते हैं। तो इनके लिए हम लोग बता दें जो जितना कोर्स है ड्रेसर, मान लीजिए जिनका मतलब ज़्यादा अगर रैंक आ गया है और इनको कोई कॉलेज अलॉट चाहिए तो तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, इतना सारा यहाँ पे कॉलेज दिया है। कॉलेज को आप लोग को कॉलेज जब चॉइस फिलिंग फीलिंग होगा तो आप लोग सीरियल वाइज सबका डाल दीजिएगा। कैटेगरी रैंक बहुत ज़्यादा आया हो या कम आया हो, क्योंकि इसमें एक ही कोर्स है केवल ड्रेसर का। तो सीरियल वाइज आप लोग कॉलेज चॉइस फिलिंग सिलेक्ट करते जाइएगा। एक number P M C H, दो number N M C H, तीन number D M C H, S S K M C H, N M C H, ये पटना, लखीसराय, मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, पावापुरी, बेतिया है। मान लीजिए आप लोग अपना मिला लीजिएगा, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, उसी के नज़दीकी में कौन सा कॉलेज है। सबसे पहले एक नंबर पर वो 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 कॉलेज आप लोग चूज सेलेक्ट कर लीजिएगा, फिर दो नंबर, फिर तीन नंबर, उस इसी तरह आप लोग भरते जाइएगा। और सारा जितना ये उस कॉलेज है सारा वहाँ पर फिल करते जाइए, क्योंकि अगर मान लीजिए इसमें इसमें काउंसलिंग नहीं नहीं मिला तो इसमें मिलेगा, इसमें नहीं मिला तो इसमें मिलेगा, इसमें नहीं मिलेगा तो इसमें मिलेगा। माने जितना इतना सारा कॉलेज है एक एक में ना एक मिल ही जाएगा। तो आप लोग इस तरह कॉलेज चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। टेंथ लेवल के जो भरे थे उनके लिए ये जानकारी रहा, तो आप लोग कॉलेज चॉइस फिल कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज में। यहाँ पे एन एम कॉलेज है सरकारी, तो इसको हम बाद में बताएंगे, पर पहले चलते हैं G N M. G N M से हम स्टार्ट करते हैं। ये रहा प्राइवेट कॉलेज, ये आ गया सरकारी जी एन एम कॉलेज। यहाँ दिया गया है कॉलेज सरकारी संस्थानों में। तो यहाँ आप लोग को हम बता दें स्टूडेंट कि यहाँ पे टोटल पच्चीस कॉलेज है गवर्नमेंट, पच्चीस कॉलेज है गवर्नमेंट जी एन एम का।
यहाँ पे एक बातों को ध्यान रखिएगा कि आप लोग जब काउंसलिंग स्टार्ट होता है बिहार पैरामेडिकल का, तो वहाँ पे जब काउंसलिंग करने के लिए वेबसाइट खोलिएगा तो वहाँ पर एक सिलेक्ट करने का ऑप्शन आता है कि वहाँ पे आपको गवर्नमेंट कॉलेज फिल करना है कि प्राइवेट कॉलेज करना है कि कि प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों करना है।
तो वहाँ पे क्या करिएगा कि स्टूडेंट वहाँ पे आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज को सिलेक्ट कर लीजिएगा। वहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज को सिलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर अब गवर्नमेंट कॉलेज को सिलेक्ट करते हैं तो उस लिस्ट में केवल गवर्नमेंट कॉलेज का ही लिस्ट आएगा। इस तरह इजीली आपको कॉलेज चूज करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इतने स्टूडेंट को बिहार पैरामेडिकल में रैंक आया है, तो मान लीजिए जिनका कम रैंक आया है वो ध्यान से सुनिएगा इस बातों को, क्योंकि यहाँ पे देख लीजिए उन टोटल जी एन एम का सीट है चौदह सौ बहत्तर। तो जिनका रैंक जी एन एम में, जिनका रैंक बिहार पैरामेडिकल में कम से कम सोलह सौ पंद्रह सौ तक रैंक आया है उसके नीचे वाले स्टूडेंट आप लोग इस तरह कॉलेज चॉइस फिलिंग करिएगा, मतलब इस तरह कॉलेज को सिलेक्ट करिएगा। वो हम प्रोसेस बताने जा रहे हैं, आप लोग को ध्यान में सुनिएगा। तो आप लोग को बता दें यहाँ पे सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा कॉलेज का लिस्ट। सबसे पहले सारा कॉलेज एक बार देख लीजिएगा प्रोस्पेक्टस से डाउनलोड करके और नोट कर लीजिएगा। आप लोग के वहाँ पे जाइएगा ऑनलाइन कराने साइबर कैफ़े में कोई दिक्कत ना है आपको कॉलेज सेलेक्ट करने में। तो चलिए आप लोग को पहले बता दें कि पहले जितने मेडिकल कॉलेज है, तो कॉलेज सेलेक्ट करने से पहले आप लोग को बता दें एक बात को आप लोग पेज में नोट कर लीजिएगा। जिनका रैंक कम आया है, चौदह पंद्रह सौ नीचे के रैंक जिनका कम आया है स्टूडेंट किस तरह कॉलेज को, अच्छे कॉलेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इस बातों को आप लोग ध्यान दीजिए और वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे दिया है G N M training school N M C H, ये है मेडिकल कॉलेज। तो आपको आपको ध्यान में रखते हुए आप सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आप आप वन पे क्या रखना चाहते हैं, मेडिकल कॉलेज की, सदर हॉस्पिटल के, सी एस सी हॉस्पिटल की, एस डी एच हॉस्पिटल। यहाँ पे आप लोग को बता दें कि इतना है मेडिकल कॉलेज। यहाँ पे आप लोग को सीरियल वाइज चॉइस कॉलेज को सिलेक्ट करना है। फर्स्ट में करिएगा एन एम सी एच, देख लीजिएगा अपने आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपका नज़दीकी में कौन सा मेडिकल कॉलेज पड़ता है, उसी के हिसाब से आप कॉलेज सेलेक्ट करिएगा। तो मान लीजिए ये सारा मेडिकल कॉलेज है, तो आप एक एक नंबर में डाल दिए G N M training school N M C H Patna, तो दो नंबर में डाल दिए दरभंगा, तीन नंबर में मुजफ्फरपुर, चार नंबर में गया, पाँच नंबर में भागलपुर। ये सारा आपका मेडिकल कॉलेज है। अब बात ये रहा है कि मेडिकल कॉलेज तो सिलेक्ट हो गया, उसके बाद कौन सा कॉलेज डालें। मान लीजिए मेडिकल कॉलेज होता है, उसके बाद से सदर हॉस्पिटल होता है, उसके बाद से अनुमंडलीय हॉस्पिटल, उसके बाद से ब्लॉक लेवल का हॉस्पिटल होता है। तो आप लोग को यहाँ पे एक बात बता दें कि पहले मेडिकल कॉलेज को सिलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ तक, और आप लोग को बता दें कि यहाँ पे कौन सा कॉलेज आप लोग उसके बाद सिलेक्ट कर लीजिएगा अपने डिस्ट्रिक्ट के अनुसार। यहाँ पर ये भी सदर हॉस्पिटल है, ये भी सदर हॉस्पिटल है, सासाराम जहानाबाद शेखपुरा भी सदर हॉस्पिटल है, सहरसा भी सदर हॉस्पिटल है, बांका भी सदर हॉस्पिटल है। ये जो जी एन एम ट्रेनिंग जो स्कूल है ना, ये भी मेडिकल कॉलेज है, आप लोग ध्यान रखिएगा इसके बारे में। जो बेतिया में एक न्यू मेडिकल कॉलेज बना है वेस्ट चंपारण में, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा, ये भी मेडिकल कॉलेज है।
G N M training Buxar, Buxar भी सदर हॉस्पिटल में ही है। उसके बाद से सदर हॉस्पिटल को डालना है। सदर हॉस्पिटल लेवल का जो डिस्ट्रिक्ट लेवल का हॉस्पिटल होता है वो कॉलेज वाइज फिल करना है। क्यों? क्योंकि सदर हॉस्पिटल में ज़्यादा सीखने को मिलता है। सी एस सी लेवल आपका हो गया ब्लॉक लेवल का हॉस्पिटल, यहाँ पे कम आपको सीखने को मिलेगा। सदर हॉस्पिटल को आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये भी ये भी G N M school Sadar hospital का है, ईस्ट चंपारण का है, ये भी मधुबनी का है, सुपौल का है, कटिहार का है। कटिहार में भी एक मेडिकल कॉलेज है। और ये मुंगेर का है, जमुई का और लखीसराय का। अरवल के बाद अरवल तक आप लोग को सिलेक्ट करना है सदर हॉस्पिटल में। आप लोग इस बातों को ध्यान रखिएगा। उसके बाद से जो जितने आगे लिखा है सी एस सी, ये हो गया आपका ब्लॉक लेवल का हॉस्पिटल। तो इसको इसको स्टूडेंट सबसे लास्ट में फिल करना है। और सदर हॉस्पिटल के बाद आप लोग फिल करिएगा डी एच यानी कि सब डिविजनल हॉस्पिटल, ये आपका हो गया अनुमंडलीय हॉस्पिटल। सदर हॉस्पिटल के बाद यही आता है एस डी एच। यहाँ पर आप लोग नोट कर लीजिएगा एस डी एच कहाँ पे हॉस्पिटल है। एक सिवान में है, गोपालगंज में है। तो इसको सबसे पहले मेडिकल कॉलेज को डालना है, सदर हॉस्पिटल को डालना है, उसके बाद से एस डी एच हॉस्पिटल को डालना है। उसके बाद से आपका आ गया सी एच राजा पाकर वैशाली, उसके बाद सी ए डालना है। सी एस सी लेवल का जितना सी एस सी लेवल का हॉस्पिटल है उसको लास्ट में फिल करना है। तो स्टूडेंट आप लोग को भी यहाँ पे समझ में आ गया होगा किस तरह कॉलेज चॉइस फिलिंग करना है। तो स्टूडेंट आप लोग को भी समझ में आ गया होगा किस तरह कॉलेज सेलेक्ट करना है। फर्स्ट में आपका मेडिकल कॉलेज होगा, उसके बाद से सदर हॉस्पिटल होगा, उसके बाद से एस डी एच लेवल का हॉस्पिटल होगा, लास्ट में सी एस सी लेवल यानी कि ब्लॉक लेवल का हॉस्पिटल को फिल करना है। आप लोग एक बार कॉपी में नोट कर लीजिएगा, जहाँ पे आप लोग ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे कि ईजिली आप लोग का कॉलेज सेलेक्ट करने में कोई परेशानी ना हो। तो ये रहा आपका जी एन एम का पूरा प्रोसेस, किस तरह कॉलेज को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे टोटल पच्चीस कॉलेज है, इसको पच्चीस कॉलेज को सिलेक्ट करना है। एक भी कॉलेज को आप लोग मिस मत करिएगा, क्योंकि एक कॉलेज में काउंसलिंग नहीं हुआ तो दूसरा में होगा, तीसरा में होगा, चौथा में होगा, इसी इसी तरह काउंसलिंग होते जाएगा, आपको लास्ट में मिल जाएगा कोई ना कोई गवर्नमेंट जी एन एम कॉलेज। अब चलते हैं, मान लीजिए अगर आप लोगों का जी एन एम के बाद एन एम को भी भरने का मन है तो एन एम का एन एम को भी लास्ट में आप लोग भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको जी एन एम से ही काउंसलिंग होते जाएगा, लास्ट में एन एम का डालिएगा, एन एम का भी होगा। तो आप लोग आप लोग को बता दें कि जिनका रैंक आया है सत्रह सौ अठारह सौ से एबव, मान लीजिए उन्नीस सौ, दो हज़ार रैंक, तीन हज़ार रैंक, तो उनको किस तरह कॉलेज सेलेक्ट करना है जी एन एम का। तो उन लोग के लिए बता दें कि उन लोग के तो ज़्यादा रैंक है तो उनको तो ना मेडिकल कॉलेज मिलेगा ना सदर हॉस्पिटल मिलेगा, मतलब कम ही चांस है। तो उन लोग अपना कॉलेज सेलेक्ट करेंगे ब्लॉक लेवल से। यहाँ यहाँ पे देख लीजिएगा ब्लॉक लेवल से किस तरह उन लोग को कॉलेज यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे उनको सबसे पहले सी एच सी लेवल का हॉस्पिटल सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद से एस डी एच से का लेवल का सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद से सदर हॉस्पिटल का सिलेक्ट करना है, उसके बाद से लास्ट में मेडिकल कॉलेज। वो लोग भी अपना ये कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं, उनको भी ये सारा कॉलेज सेलेक्ट करना। जब आप लोग ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे तो ये सारा कॉलेज सेलेक्ट करना है उनको भी, जिनका भी रैंक ज़्यादा आया है। तो ये बातों को आप लोग ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं एन एम, एन एम के बारे में देख लेते हैं। तो स्टूडेंट ये रहा एन एम का कॉलेज, सरकारी संस्थानों का। तो इसके बारे में एक बार देख लेते हैं एन एम का टोटल कितना कॉलेज है। एन एम का टोटल कॉलेज है आपका तिहत्तर, टोटल गवर्नमेंट कॉलेज है तिहत्तर एन एम का। तो यहाँ पे आपको बता दें कि इसके बारे में किस तरह कॉलेज सेलेक्ट करना है। तो स्टूडेंट सबसे पहले आप अपना रैंक मिला लीजिएगा, कितना रैंक है, अपना डिस्ट्रिक्ट देख लीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट से कौन से कॉलेज पास में है उसके हिसाब से आप लोग कॉलेज सेलेक्ट करते जाइएगा। स्टूडेंट यहाँ पर बातों को समझिए और ध्यान दीजिए। जब आप लोग ऑनलाइन काउंसलिंग कराने जाइएगा वहाँ पर सारा एक बार प्रोस्पेक्टस ध्यान में देख लीजिएगा आप लोग, और कॉपी में नोट कर लीजिएगा कि हमको काउंसलिंग में कौन सा कॉलेज सेलेक्ट करना है। इस तरह इजीली जल्दी से सेलेक्ट हो जाएगा, नहीं तो इस तरह समझ में नहीं आएगा कौन हम सेलेक्ट किए नहीं किए। हालांकि जो कॉलेज सेलेक्ट करिएगा वो कॉलेज सेव हो जा हो जाता है, दोबारा नहीं आता है। तो इस तरह भी इजीली होता है क्योंकि इसमें बहुत सारा कॉलेज सेलेक्ट करना पड़ता है। मान लीजिए जी एन एम का पच्चीस हो गया, उसके बाद एन एम का सेवेंटी थ्री हो गया, तो उतना सारा कॉलेज सेलेक्ट करना पड़ता है। तो आप लोग ये बातों को ध्यान में रखते हुए चलिएगा। एक बार आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा सारे कॉलेज को किस तरह हमको कॉलेज सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आप लोग को बता दें, यहाँ पे एन एम कॉलेज दिया गया है, भोजपुर, बिहार शरीफ, पूर्णिया, किशनगंज, बहुत सारा कॉलेज है। यहाँ पे टोटल सेवेंटी थ्री कॉलेज है गवर्नमेंट। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो आपका डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट से आप कॉलेज को डिस्ट्रिक्ट से मिला लीजिएगा, कौन सा आपके डिस्ट्रिक्ट से नज़दीक डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, ठीक है। तो उसके लिख लीजिएगा, एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट से कौन सा डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे नज़दीक पड़ता है, उसको आप लोग लिख लीजिएगा और उसको वहाँ पे जी एन एम के नीचे आपका एन एम का डालते जाइएगा। एन एम जैसे भोजपुर हो गया, बिहार शरीफ हो गया, बारा हो गया, पूर्णिया हो गया, किशनगंज है, बेगूसराय, मधुबनी, हाजीपुर, सीतामढ़ी, तो इस सारा कॉलेज को आपको डालना है। जो आपका कॉलेज है, जो आपका कॉलेज है सेवेंटी थ्री, तो ये सारा कॉलेज को आपको फिल करना है, क्योंकि जिनका रैंक जिनका रैंक ज़्यादा आया है उनके लिए तो नेसेसरी है सेवेंटी थ्री कॉलेज फिल करना। मान लीजिए एक में नहीं मिला, दूसरा में मिला, तीसरा में मिलेगा, चौथा मिलेगा, इसी तरह तरह से लास्ट में कहीं सेवेंटी थ्री में मिल जाए आपको कॉलेज एन एम का। तो इस बातों को एन एम वाले को ध्यान रखना है। इसी तरह अपना कॉलेज सेलेक्ट करते जाना है। अब रहा बात एन एम के बाद अदर कोर्सेज का, तो अदर कोर्स के बारे में आप लोग को बता दें, यहाँ पे दिया गया है G N M N M था सिर्फ गर्ल्स के लिए। ये जो है जो ट्वेल्थ लेवल का जो भरे थे boys P C M P C M वालों के लिए है। ये भी गर्ल्स सेलेक्ट कर सकती है, ये भी गर्ल्स सेलेक्ट कर सकती है। अदर जो कोर्सेज यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे दिया है ओ टी का है, ओ ऑप्थाल्मिक असिस्टेंट होता है। ऑप्थाल्मिक असिस्टेंट का मतलब जो आ, आई का असिस्टेंट, जो आई का जो डॉक्टर होते हैं उनके साथ रह, रहते हैं असिस्टेंट के तौर पे वो काम करते हैं। ऑप्थाल्मिक, ये लेबोरेटरी हो गया, लैब में ये एक्सरे हो गया, ये ओ टी हो गया ऑपरेशन का। तो इसमें बहुत सारा कोर्सेस दिया गया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पर ब्लड ट्रांसफ्यूज़न का है, एनेस्थेसिया का है, रेडियोलॉजी का है, ऑर्थोपेडिक का है, प्लास्टर का भी इसी में है, एनेस्थेसिया हो गया आपका, एक सैनिटरी इंस्पेक्टर का होता है, और फिजियोथेरेपी यहाँ पे है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी है, लास्ट में ऑर्थोटिक्स का भी दिया गया है। तो आप लोग एक बार यहाँ पे देख लेंगे सारा जो बॉयज लोग है अपना कोर्सेज यहाँ पर देख लेंगे। अगर जो G N M N M का फिल कर दिया, अगर चाह रहे हैं कि नहीं हमको एन एम नहीं मिलेगा तो डाउट है, तो वो ये भी सारा कोर्स वो लास्ट में G N M N M G N M N M के नीचे ये भी फिल कर सकती हैं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं, जितना चाहिए उतना कॉलेज फिल कर सकती हैं। लास्ट में कोई ना कोई मिल जाएगा, काउंसलिंग होते जाएगा होते जाएगा, लास्ट में आप लोग को कोई ना कोई इसमें से कॉलेज मिल जाएगा।
तो आप लोग को बता दें कि अगर आप लोग भी इसमें सेलेक्ट कर सकती हैं। उसी तरह मान लीजिए हमको ए एन एम के बाद लैब चाहिए, चाहे उसके बाद से फार्मेसी का भी है, इसमें फार्मेसी भी अच्छा कोर्स है। उसके बाद से यहाँ पे डिप्लोमा, यहाँ पे डिप्लोमा फार्मेसी का भी है, यहाँ पे डेंटल का भी है। तो इसी तरह जो है सबसे पहले अच्छा अच्छा कोर्स डाल दीजिएगा और सीरियल वाइज ऊपर से। मान लीजिए ये डाल दिए हम लैब का डाल दिए, उसके बाद से फार्मेसी का डाल दिए, उसके बाद से ओ टी का डाल दिए, उसके बाद से एक्सरे का डाल दीजिए डाल दीजिए। हालांकि जो फर्स्ट में जो अच्छा अच्छा कोर्सेज है उसको डाल दीजिएगा। एनेस्थीसिया हो गया, यहाँ पे रेडियोलॉजी हो गया, उसी तरह डालते जाइएगा। लास्ट में जो जितना कोर्सेज बचेगा उसको लास्ट में फिल कर दीजिएगा, वहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। एक एक भी कॉलेज को मिस मत करिएगा, क्योंकि अगर आप जिनको जी एन एम मिल गया ठीक है, जिनको एन एम मिल गया ठीक है, जिनको दोनों नहीं मिला वो इस अगर चाहती हैं कि इस कोर्स को कर सकते हैं तो वो भी फिल कर सकती है, कोई ना कोई मिल जाएगा।
जिस स्टूडेंट को अगर ज़्यादा रैंक है, मान लीजिए तीस हज़ार है, चालीस हज़ार है, पचास हज़ार है, तो उनको कोई गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिला। हालांकि वो भी काउंसलिंग कराएंगे, उसी तरह प्रोसेस करेंगे जिस तरह हम बताए थे, उसी तरह कॉलेज सेलेक्ट अपना करेंगे। Private G N M college यहाँ पे Ambedkar Institute of Higher Education on campus Chintanawa Danapur Patna. तो मान लीजिए उनको डाउट है अगर हमको नहीं मिले तो वो अगर चाहेंगे कि प्राइवेट से करें तो प्राइवेट से ये सारा कॉलेज डाल सकती हैं लास्ट में, यानी सबसे लास्ट में। तो उनको कोई ना कोई इसमें से कोई ना कोई जी एन एम मिल जाएगा। इसमें सीट है तीस है, पच्चीस है, बीस है, इसी तरह यहाँ पे पचास है, देख लीजिए आप लोग भी। तो यहाँ पे भी केवल जी एन एम का प्राइवेट यहाँ पे दिया गया है कॉलेज, वो अपना डाल सकते हैं जिस जिनको प्राइवेट से करने का मन है। टोटल सीट है उन्नीस सौ अट्ठाईस। तो ये रहा आप लोगों का फुल इन्फॉर्मेशन।
और रहा बॉयज़ के बाद, तो बॉयज़ के लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगी, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा होते जा रहा है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।